नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, जिस तरह से अभी हाल ही में रविंद्र जडेजा ने अपनी तूफानी पारी खेल करके और चेन्नई सुपर किंग को मैच में जीत दिलाई है, यकीन मानिए जडेजा की इस बैटिंग के लिए उनकी खूब तारीफ हो रही है। और अभी हाल ही में KL राहुल का भी जडेजा की इस तूफानी पारी पर एक बेहद ही धांसू और दिलचस्प बयान आया है। क्या आप मान सकते हैं कि जडेजा के लिए KL राहुल ये कह चुके हैं कि वो शतक भी टी में मार सकते हैं और वो भी सिर्फ शतक नहीं बल्कि सबसे फास्टेस्ट शतक भी मार सकते हैं। बहुत ध्यान से आप सभी को हमारी इस वीडियो को देखना चाहिए, क्योंकि अभी हाल ही में जो KL राहुल का बयान आया है वो रियल में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और रविंद्र जडेजा की बल्लेबाजी की और रविंद्र जडेजा की परफॉर्मेंस की KL राहुल ने खूब तारीफ की है। दोस्तों, कल के मैच में हमें देखने को मिला कि जिस टाइम पर केकेआर काफी अच्छी कंडीशन में नजर आ रही थी, ऐसा लग रहा था कि केकेआर बड़ी ही आसानी से इस मैच को जीत जाएगी। उसी टाइम पर किसने सोचा था कि रविंद्र जडेजा एक ऐसी पारी खेलेंगे कि पूरे मैच का पासा ही पलट कर रख देंगे। किसने सोचा था कि रविंद्र जडेजा एक के बाद एक चौके छक्के की बारिश करने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक ऐसा ही हुआ और रविंद्र जडेजा की वो तूफानी पारी हमें देखने को मिली जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। मैं आपको बता दूं दोस्तों, सभी लोग दांतों तले उंगली दबाए बैठे हुए थे और हर किसी को लग रहा था कि अब तो अब तो बहुत आसानी से चेन्नई इस मैच को हार जाएगी और निश्चित तौर पर इस मैच को कोलकाता जीतने ही वाली है। लेकिन उसी वक्त हमें यह देखने को मिला कि अचानक से ही रविंद्र जडेजा की एक तूफानी पारी देखने को मिली और महज छह गेंदों पर ही रविंद्र जडेजा ने 22 रन ठोक दिया, जिसकी वजह से चेन्नई सुपर किंग बहुत ही आसानी से इस मैच को जीत गई और ये हारा हुआ मैच रविंद्र जडेजा की वजह से चेन्नई के पाले में आ गया। अब ऐसे में KL राहुल का अभी हाल ही में इसको लेकर के एक बयान आया है। KL राहुल ने कहा कि ये कारनामा सिर्फ और सिर्फ रविंद्र जडेजा ही कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से वो तेज तरार इस टाइम पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और जिस तरह की फॉर्म में रविंद्र जडेजा नजर आ रहे हैं वो रियल में काबिल तारीफ है। रविंद्र जडेजा आठ गेंदों पर अगर 22 रन ठोक देते हैं तो इसमें कोई चौंकने वाली बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वो बहुत तेज खेलते हैं। और KL राहुल ने कहा है कि मैंने खुद ने भी नेट में जब रविंद्र जडेजा खेलते हैं तो ये ऑब्जर्व किया है कि वो बहुत तेज खेल सकते हैं और हारा हुआ मैच पलटने में वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा माहिर है। और तो और KL राहुल ने यह भी कहा है कि अगर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर रविंद्र जडेजा को सबसे ऊपर उतार दिया जाए तो वो फास्टेस्ट शतक भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में मार सकते हैं और बेहद ही कम गेंदों पर वो शतक मार सकते हैं। तो इस तरह से KL राहुल ने रविंद्र जडेजा की खूब तारीफ की है और उनका मानना है कि आने वाले दिनों में क्रिकेट के इतिहास में रविंद्र जडेजा का नाम सुनहरे पन्नों पर दर्ज होगा और इसके पीछे उनकी सफलता के पीछे महेंद्र सिंह धोनी का भी खूब। KL राहुल का मानना है कि जिसके पीछे महेंद्र सिंह धोनी का हाथ हो वो ऐसे ही रविंद्र जडेजा की तरह बैटिंग करता है और यही हमें देखने को मिला है। KL राहुल ने कहा कि अगर महेंद्र सिंह धोनी शायद उनको इतना मोटिवेट नहीं करते, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस के लिए उत्साहित नहीं करते, तो शायद रविंद्र जडेजा इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाते। तो दोस्तों, इस तरह से KL राहुल ने रविंद्र जडेजा की तूफानी पारी की तारीफ की है। आपको रविंद्र जडेजा की ये तूफानी पारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।